हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल Complete Solution में। दोस्तों ज़्यादा नहीं, टोटल यहाँ पे 10 सवाल हैं। 10 के 10 काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी। तो दोस्तों ये काफ़ी रिपीट भी हो रहे हैं आजकल एग्जाम में। तो आप काम कीजिएगा दोस्तों, बिना वीडियो को स्किप किए पूरा वीडियो दोस्तों देख लीजिएगा ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूज़न फ्यूचर में ना रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टोटल फ्रेंड्स चार बार लगातार गुजरात के मुख्यमंत्री रहने के बाद ये 4 बार लगातार गुजरात के चीफ मिनिस्टर बने हैं और उसके बाद 2001 से लेकर के 2014 तक ये लगातार आपको चीफ मिनिस्टर गुजरात के रहे हैं। उसके बाद 26 मई 2014 को 14वें प्रधानमंत्री के रूप में, ध्यान दीजिएगा, 14वें प्रधानमंत्री के रूप में 26 मई 2014 को नरेंद्र मोदी ने शपथ लिया था। अगर बात करें इनके जन्म की दोस्तों, तो इनका जन्म बड़नगर गुजरात में हुआ था और इनके पिताजी का नाम था श्री दामोदर दास मूलचंद मोदी। ठीक है, इनसे पहले प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह जी, जो कि 10 साल तक शासन किए हैं। और अगर बात करें इनके भाई की, तो दोस्तों ये तीसरे नंबर पर आते हैं। टोटल भाई बहन ये 6 हैं। दोस्तों इनके बचपन का नाम था नरेंद्र दामोदर दास मोदी, लेकिन इनके फैमिली में लोग ज़्यादातर नरेंद्र या नमो भी कहते थे। नमो जो नाम है इनका दोस्तों बचपन में भी काफ़ी फेमस था और ज़्यादातर लोग इन्हें नरेंद्र या नमो नमो कहते थे। तो बचपन में इनका नाम आप बोल सकते हैं कि नमो था और पूरा नाम था नरेंद्र दामोदर दास मोदी। अब चलिए दूसरा सवाल देख लेते हैं जो कि काफ़ी VVI सवाल है और अब बार बार एग्जाम में पूछ रहा है, आजकल तो बहुत ज़्यादा पूछ रहा है दोस्तों कि पूर्ण सूर्य ग्रहण कब लगता है। ये काफ़ी आपको railway में भी पूछा था, अभी देखिए BSSC का एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा था ये, और ज़्यादातर ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे और कन्फ्यूजन यहाँ पे कंटिन्यू रहता है स्टूडेंट के पास, क्योंकि इसको ठीक से समझ नहीं पाते हैं। पहले दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ जान लीजिए आप कि सूर्य ग्रहण लगता है तो क्या होता है। जब सूर्य ग्रहण लगता है दोस्तों तो बीच में चंद्रमा आता है। ठीक है, केवल इतना समझ लीजिए कि सूर्य ग्रहण लगता है तो बीच में चंद्रमा आएगा और जब चंद्र ग्रहण लगेगा तो बीच में पृथ्वी आएगी, बस ये ट्रिक है। और अगर बात करें पूर्ण सूर्य ग्रहण की, तो दोस्तों एक होता है आंशिक सूर्य ग्रहण, ठीक है, जिसमें सूर्य का एक भाग छिपता है, और एक होता है पूर्ण सूर्य ग्रहण, उसमें क्या होता है कि जब सूर्य कुछ देर के लिए पूरी तरह से चंद्रमा के पीछे छिप जाता है तो उसको बोलते हैं पूरे सूर्य ग्रहण। अब देखिए कब लगता है, तो ये लगता है दोस्तों अमावस्या को, अमावस्या को ही हमेशा पूरे सूर्य ग्रहण लगता है। और बात करें अगर चंद्र ग्रहण की, तो ये भी सवाल कभी कभी टच कर देता है कि पूर्ण चंद्र ग्रहण कब लगता है, तो दोस्तों ये लगता है हमेशा पूर्णिमा को। ठीक है, वो पूर्णिमा को लगेगा और ये लगता है आपको अमावस्या को। तो ये तो क्लियर हो गया। अब चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ध्यान में हमेशा रखिएगा दोस्तों कि चंद्र ग्रहण में हमेशा पृथ्वी बीच में आती है और सूर्य ग्रहण में चंद्रमा बीच में आता है। अब चलिए बढ़ते हैं तीसरे सवाल की तरफ। बीजगणित का आविष्कार किसने किया था? बीजगणित का आविष्कार किसने किया था? तो यहाँ पे 4 ऑप्शन आपके सामने हैं और ये आपने सुना होगा कहीं ना कहीं वराह मिहिर का नाम, ये भी मैं बता रहा हूँ कौन थे।
और इसका जो आपको राइट आंसर होगा वो होगा आपको ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अल ख्वारिज्मी। इनका नाम अल ख्वारिज्मी है और बीजगणित के आविष्कार का श्रेय इन्हीं को जाता है। अब ये रहने के कहाँ के रहने वाले थे? तो दोस्तों ये थे फारस के रहने वाले, नाम था फारस, जो कि अब आपको ईरान का पूरा इलाका फारस में आता था पहले, तो फारस के रहने वाले थे। अब इनको समझ लीजिए, ये आपको हो गया क्लियर कि बीजगणित का आविष्कार अल ख्वारिज्मी ने किया था। अब वराह मिहिर कौन थे? तो दोस्तों ये थे आपको पंच सिद्धांतिका के लेखक भी थे और इन्होंने ही पंच सिद्धांतिका का पुस्तक लिखा था। आर्यभट्ट कौन थे? तो दोस्तों एक बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे और कहा जाता है कि इन्होंने जीरो का आविष्कार किया था। अब चलिए ये तो क्लियर हो गया आपका, बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल चौथा देख लेते हैं दोस्तों कि सफ़ेद कोयला किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जल विद्युत, जिसको इंग्लिश में कहते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। अब क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि दोस्तों यह पानी को रोक करके टरबाइन पर गिराया जाता है। जब आपको डैम वगैरह देखे होंगे आप, तो वहाँ पर पानी को रोक करके उसे टरबाइन पर गिराया जाता है और वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है। इसीलिए दोस्तों इसको कहा जाता है सफ़ेद कोयला, क्योंकि इससे ऊर्जा का निर्माण हो रहा है। इसको इंग्लिश में जल विद्युत को क्या बोलते हैं? Hydro electricity. अब चलिए पांचवें सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं। पांचवा सवाल है दोस्तों कि भारत का दूसरा ताजमहल कहाँ पर स्थित है? दोस्तों टोटल 10 सवाल हैं और दसों काफ़ी इनडायरेक्टली सवाल हैं जो कि काफ़ी एग्जाम में आजकल रिपीट कर रहे हैं, इसको समझ लीजिए। भारत का दूसरा ताजमहल कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स पहले अगर बात करें ताजमहल की, तो ताजमहल आगरा में है, जिसे शाहजहां ने बनवाया था अपनी पत्नी की याद में। एक्चुअली उनकी पत्नी का देहांत बुरहानपुर में हुआ था, लेकिन उनके शव को आगरा में ला करके दफनाया गया था। और दूसरा जो ताजमहल दोस्तों है वो महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है, ठीक है। और ताजमहल के देखा देखी ही उनके पोता थे आजम शाह, तो वो अपनी माँ की याद में ये दूसरा ताजमहल बनवाए थे, जिसको हम लोग सेकंड ताजमहल ऑफ इंडिया कहा जाता है, सेकंड ताजमहल ऑफ इंडिया। तो ये दोस्तों औरंगाबाद में है, ठीक है। और पहला ताजमहल कहाँ पे है? तो पहला ताजमहल आपको आगरा में पड़ता है, शाहजहां ने इसको बनवाया था। तो चलिए ये तो 5 सवाल क्लियर हो गया, छठवें सवाल की तरफ बढ़ते हैं। छठवां सवाल दोस्तों है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? काफ़ी यहाँ पे भी दोस्तों लड़के मिस्टेक कर देते हैं और कभी कुछ लोग न्यूयॉर्क मार के आ जाते हैं, कुछ लोग पेरिस मार के आ जाते हैं। तो देखिए इसका जो रियल आंसर होगा वो होगा आपको पेरिस। यूनेस्को का मुख्यालय दोस्तों पेरिस में है। अब न्यूयॉर्क कहाँ पे है दोस्तों? तो ये है यूनिसेफ का मुख्यालय। इसको ध्यान से समझ लीजिएगा, यूनेस्को का पेरिस है और यूनिसेफ का न्यूयॉर्क होता है, ठीक है। और बात करें वियना दोस्तों, तो वियना आपको ओपेक का मुख्यालय है, ओपेक का मुख्यालय वियना पड़ता है। और WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका आपको है जेनेवा।
इसका मुख्यालय जेनेवा में है। तो ये तो आपको क्लियर हो गया कि यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है और यूनिसेफ का न्यूयॉर्क में है। तो अब चलिए बढ़ते हैं 7 सवाल की तरफ, और काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये। भारतीय नोट में लगने वाली स्याही कहाँ पे बनती है? जो हमारे यहाँ जो नोट बनता है तो उसमें जो इंक का प्रयोग किया जाता है वो कहाँ पर बनता है? तो देखिए एक कंपनी है, स्विट्जरलैंड की कंपनी है, उसका नाम है सिक्पा। ठीक है, क्या नाम है? सिक्पा नाम है। और ये इंडिया को ही नहीं दोस्तों, बहुत सारे देश को एक्सपोर्ट करती है, ये स्याही एक्सपोर्ट करती है जो कि आपको नोट बनाने के काम आता है। तो ये एक स्विट्जरलैंड की कंपनी है जिसका नाम सिक्पा है और वहीं से दोस्तों ये इंक आती है इंडिया में और उससे नोट बनते हैं। जबकि अभी आपको अभी हाल ही में ये खबर निकल के आई थी कि अब इंडिया अपना खुद का इंक बनाने जा रहा है और नोट का जो कागज़ होता है वो भी यहाँ पर ही बनेगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं 8वें सवाल की तरफ। अब चलिए दोस्तों दो सवाल और बचे हैं, फटाफट इसको देख लेते हैं। तो नेक्स्ट सवाल है दोस्तों कि पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? यहाँ पे बहुत सारे लोग मिस्टेक कर देते हैं और मार के चले आते हैं रदरफोर्ड, जो कि गलत है। रदरफोर्ड ने नाइट्रोजन की खोज की थी और पॉजिट्रॉन की खोज आपको कार्ल एंडरसन ने की थी। किसने की थी? कार्ल एंडरसन ने। अब देखिए यहाँ पे न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक ने। जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। तो यहाँ पे देखिए यही चीज़ दोस्तों समझना बेहद ज़रूरी होता है कि छोटी छोटी चीज़ें अगर हम नहीं समझ पाते हैं तो कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। तो नाइट्रोजन की खोज रदरफोर्ड ने की थी, न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी और पॉजिट्रॉन की खोज कार्ल एंडरसन ने की थी। अब चलिए बढ़ते हैं नौवें सवाल की तरफ। नौवां सवाल दोस्तों करेंट अफेयर से रिलेटेड है। अभी हाल ही की घटना है दोस्तों, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? ठीक है, तो दोस्तों इसका जवाब होगा आपको 4 फरवरी। 4 फरवरी को हाल ही में विश्व कैंसर दिवस मनाया गया और ये एग्जाम में पूछ भी सकता है और ये भी पूछ देता है कि थीम क्या था इसका। तो दोस्तों मैं हूं मैं रहूंगा, क्या थीम है इसका? मैं हूं मैं रहूंगा, ये 2019 का इसका थीम है और कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया गया। अब चलिए बढ़ते हैं 10वें और अंतिम सवाल की तरफ। अब चलिए दोस्तों बढ़ते हैं 10वें और अंतिम सवाल की तरफ। ये देखिए, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? दोस्तों तत्व की बात की गई है, ध्यान से देखिएगा। शरीर में पूछ रहा है सबसे ज़्यादा तत्व कौन सा होता है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन कहाँ पे लोगों को होता है, कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है कि वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाला तत्व, और आप अगर वो याद किए हैं तो यहाँ पे इंक्लूड कर दीजिएगा तो आपका पूरा गलत हो जाएगा। यही मिस्टेक सबसे ज़्यादा लोग करते हैं। तो अगर ये पूछे आपसे कि मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो दोस्तों ऑक्सीजन होता है। ऑक्सीजन होता है, लगभग 65% ऑक्सीजन होता है बॉडी में। और बात की जाए अगर कार्बन की तो आपको 18% कार्बन होता है, 18.5%। अगर आपसे दोस्तों ये पूछ दे तो चलिए इसका तो जवाब ऑक्सीजन हो गया कि सबसे ज़्यादा मात्रा में आपको तत्व ऑक्सीजन पाया जाता है। लेकिन आपसे ये पूछे कि वायुमंडल वायुमंडल में पूछ दे तो वहाँ पे दोस्तों 21% ऑक्सीजन होता है वायुमंडल में और नाइट्रोजन 78% होता है वायुमंडल में। और यहाँ पे दोस्तों ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा होता है, 65% होता है मानव शरीर में अगर पूछे तो। तो चलिए इसका कन्फ्यूजन आपको जहाँ तक है मुझे दूर हो गया होगा, नहीं तो आप वीडियो को थोड़ा सा बैक करके इसको समझ सकते हैं आसानी से। अब थोड़ा सा अगर हम यहाँ पे और एक्सप्लेन करें तो मानव शरीर में ऑक्सीजन 65% पाया जाता है और वायुमंडल में जो होता है ऑक्सीजन 21% आप बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था आज का 10 सवाल, और वीडियो को लाइक करना दोस्तों बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।